जी अस्सलाम वालेकुम, I am Zeeshan Haider from Ecomreels. आज की इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि eBay dropshipping के लिए हम फेक ट्रैकिंग को किस तरह से क्रिएट करें जो कि वैलिड भी हो और eBay उसको एक्सेप्ट भी करे और हमारा जो अकाउंट है वो सिक्योर रहे, हमें आइटम लोकेशन का कोई इशू जो है वो देखने को ना मिले। क्योंकि अब eBay ने एक बहुत बड़ी अपडेट की है जिसकी वजह से आप जो है वो 8 जुलाई के बाद ना तो ब्लू एक्सप्रेस की ट्रैकिंग को यूज़ कर सकते, ना ही आप Aquiline की कोई भी ट्रैकिंग जो है वो यूज़ कर सकते हैं। आज की इस वीडियो के अंदर हम एक टूल यूज़ करेंगे Tracktaco का, जिसके यूज़ से आप जो है वो अपने ट्रैकिंग आईडी को जो है वो कन्वर्ट करके अपने eBay के स्टोर के ऊपर लगा सकते हैं। सबसे पहले हम इस कंप्लीट वीडियो में इसका ओवरव्यू देख लेते हैं कि ये वर्क किस तरह से करेगा। फॉर एग्जांपल आपको कोई ऑर्डर रिसीव हो गया, अब आप उसको ट्रैकिंग जो है वो लगाना चाह रहे हैं तो आपने क्लिक करना है ऑल ऑर्डर्स के ऊपर। जैसे ही सामने आपके सारे ऑर्डर जो है वो ओपन हो जाएंगे। फॉर एग्जांपल ये वाला हमारे पास ऑर्डर है और हम इस ऑर्डर के अगेंस्ट अपनी ट्रैकिंग जो है वो लगाना चाह रहे हैं। तो ट्रैकिंग के लिए हमने एक जो है वो टूल यूज़ किया है और हमने इसकी ट्रैकिंग जो है वो बाय की है। जैसे कि एक ये वाली ट्रैकिंग हमने जनरेट की है। इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में देखेंगे कि हमने ट्रैकिंग को किस तरह से जनरेट करना है और किस तरह से आइटम लोकेशन को हमने हाइड करना है। हमने इसको इधर से कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद दोबारा हम आए और हमारे पास इधर एक ऑप्शन आ रहा है ऐड ट्रैकिंग का। हम इस ऐड ट्रैकिंग के ऊपर क्लिक करेंगे। और उसके बाद सबसे पहले हमने इधर जो है वो अपना कोरियर चूज करना है कि आपका कोरियर कौन सा है। जैसे हमारे केस के अंदर हमने fedex यूके इसके ऊपर क्लिक करके हमने ये वाला जो ट्रैकिंग आईडी है वो हमने ऐड कर दिया है। ऐड करने के बाद सिंपल हम इधर सेव एंड कंटिन्यू इसके ऊपर हम जो है वो क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो eBay इसको रियल टाइम जो है वो ट्रैक करना स्टार्ट कर देगा। ये वर्कआउट कैसे करेगा, दोबारा हम इसी वेबसाइट के ऊपर आते हैं। वेबसाइट के ऊपर आने के बाद आपने इस ट्रैकिंग के ऊपर क्लिक करना है तो ये नेक्स्ट पेज के ऊपर आपको जो है वो रीडायरेक्ट कर देगा। जो fedex की ऑफिशियली वेबसाइट होगी उसके ऊपर आपको रीडायरेक्ट कर देगा। यहाँ से देख लें, स्टेटस इसका देख लें और इसकी जो Official Website है आप देख लें कि ये 100% सिक्योर है। डेट इसने बता दी और नीचे आए तो इसने मुकम्मल हिस्ट्री बता दी। अगर आपको इसका प्रूफ ऑफ डिलीवरी चाहिए होगा तो आप इसके ऊपर क्लिक करके अपना प्रूफ ऑफ जो डिलीवरी है उसको भी आप ले सकते हैं। तो अब हमने देखना है कि हमने इसकी जो ट्रैकिंग है उसको किस तरह से कन्वर्ट करना है या क्रिएट करना है। पहले इसका पुराना वर्जन था सिंपल, अब इन्होंने थोड़ा सा एडवांस किया है। इंटरनेशनल यूके और यूएसए दोनों के लिए आप ट्रैकिंग जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। आपने सिंपल इनके डैशबोर्ड के ऊपर आना है और आपने इधर से अपने अकाउंट को साइन अप कर लेना है। इसकी जो नेक्स्ट वीडियो होगी एक बहुत ज़बरदस्त टूल है, बहुत इजी टूल है, सस्ता टूल है, उससे आप जो है वो थाउजेंड के हिसाब से ट्रैकिंग जो है वो कन्वर्ट कर सकते हैं। ये टूल थोड़ा सा महंगा है, आपको पच्चीस डॉलर जो है वो देने पड़ेंगे और सौ आपको ट्रैकिंग आईडीज़ मिलेगी। एक ट्रैकिंग के लिए आपका एक क्रेडिट यूज़ होगा और ये लाइफ टाइम चलेगा। फॉर एग्जांपल आपने पच्चीस डॉलर एक बार इन्वेस्ट कर दिए और ये मंथली नहीं है। फॉर एग्जांपल आपने एक महीना कोई भी ट्रैकिंग यूज़ नहीं की, ठीक है, आप अगले महीने यूज़ कर सकते हैं, ये लाइफ टाइम रहेगा। जिस दिन आपने ये यूज़ कर लिया उस दिन आपको दोबारा रीन्यू करना पड़ेगा। हमारे पास इस टाइम दो एड्रेसेस अवेलेबल हैं, एक हमारे पास यूएसए का अवेलेबल है और एक हमारे पास यूके का अवेलेबल है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो है वो यूएसए के एड्रेस को जो है वो यूज़ करेंगे और इसके ऊपर जो है वो अपनी ट्रैकिंग को कन्वर्ट करेंगे। तो हमने फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी जो स्टेट है वो हमने ऐड कर लेनी है। फॉर एग्जांपल आपके केस में कोई भी हो सकती है। आपने डेस्टिनेशन जो बायर का एड्रेस होगा, जिस एड्रेस के ऊपर आपने जो है वो अपनी ये ट्रैकिंग कन्वर्ट करनी है वो आपने चूज़ कर लेना है। और उसके बाद आपने कंट्री, आप इधर से यूनाइटेड स्टेट के अंदर हैं तो आप कंट्री वो चूज़ कर लें। अगर आप जो है वो यूके के अंदर हैं तो आप अपने मुताबिक यूके भी इधर से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इधर आप देख लें काफ़ी ज़्यादा आपके सामने ट्रैकिंग जो है वो कन्वर्ट होके आ चुकी हैं। अगर हम नीचे आएँ तो डेट को डिस्कस करने से पहले हमारे पास एक ऑप्शन आ रहा है स्टेटस का। तो आपको दो स्टेटस जो होंगे, एक डिलीवर का और एक इन ट्रांजिट का। इन ट्रांजिट मीन कि आपके पास इधर हमेशा से इन ट्रांजिट का स्टेटस ही रहेगा, डिलीवर का स्टेटस जो है वो नहीं आएगा। ज़्यादातर लोग इसी जो है वो ऑप्शन को यूज़ करते हैं। लेकिन अगर आपने डिलीवर जो है वो शो करवाना है तो मेक श्योर कि आपने जो है वो जो आइटम एक्चुअल में डिलीवर हो चुकी होंगी आपने उनको डिलीवर करवाना है। ऐसा नहीं है कि आपको आज ऑर्डर आया और कल आपने ट्रैकिंग लगा दी डिलीवर की, तो कस्टमर को एक मैसेज आएगा कि आपकी आइटम डिलीवर हो चुकी है, जबकि अभी उसको आइटम रिसीव नहीं हुई। ठीक है, आपने ये थोड़ा सा केयरफुली लगाना है। और अब आते हैं हम डेट के फॉर्मेट में। डेट के फॉर्मेट में सबसे पहले ये हमसे कहता है कि आपको ऑर्डर किस डेट को आया था। फॉर एग्जांपल मुझे जो है वो अठारह डेट को ऑर्डर आया था, ठीक है, और मैंने उसको बीस डेट को जो है वो शिप किया था। और शिप करने के बाद अब ये मुझे कह रहा है कि वो डिलीवर कब हुआ था। मैंने इसको कह दिया कि वो उनतीस जून को जो है वो डिलीवर हो चुका था। आपने मिनिमम से मिनिमम एक हफ्ते का गैप जो है वो रखना है। समटाइम वीकेंड की वजह से आइटम जो है वो लेट भी हो सकती है। और उसके बाद आपके पास काफ़ी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अगर आप यूएसए में हैं तो हम हाईली रिकमेंड करते हैं कि fedex को यूज़ करें। यूके में भी ये अवेलेबल है, डीएचएल भी है, यूपीएस भी है और अदर भी है, लेकिन ये इसकी जो ट्रैकिंग है वो ज़बरदस्त और हाई सिक्योर अवेलेबल है। और उसके बाद ये वाले जो दो ऑप्शन है ये आपने हंड्रेड परसेंट चूज़ करने ही करने हैं, बाकी ये वाले ऑप्शनल हैं। आपके पास काफ़ी जो है वो ट्रैकिंग आईडीज़ आ चुकी हैं। आप इधर से स्टेट, डेस्टिनेशन वगैरह सारा कुछ देख सकते हैं। आपने सिंपल किसी भी जो आपको लगता है कि ये मेरे लिए बेस्ट है, आपने गेट इन के ऊपर क्लिक करना है और इधर से आपके पास जो ट्रैकिंग आईडी है उसकी सारी जो डिटेल है वो आपको देखने को मिलेगी। आपने सिंपल इधर से कॉपी करके अपने eBay में या जो आपका अमेज़न है आपने वहाँ पे आके इसको ऐड कर देना है।
तो अगर हम इसको रियल टाइम इसके ऊपर क्लिक करें, क्लिक करने के बाद ये हमें fedex की Official Website के ऊपर ले जाके प्रॉपर ट्रैक करके बताएगा कि इस टाइम आपकी जो ट्रैकिंग है उसका क्या स्टेटस है। ये देखें डिलीवर भी हो चुका है, प्रूफ ऑफ डिलीवरी भी उसने लगा दिया हुआ है और मुकम्मल आप इधर से इसकी जो रिपोर्ट है वो भी आप देख सकते हैं। जो जो आप ट्रैकिंग आईडीज़ जो है वो क्रिएट करते जाएंगे, आपने स्क्रॉल डाउन करना है, वो आपको इस सेक्शन के अंदर सारी जो ट्रैकिंग आईडीज़ है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। तो अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।